कौवा और कोयल की कहानी। सालों पहले चाँद नगर के पास एक जंगल था। वहाँ एक बड़ा सा बरगद का पेड़ था, जिस पर एक कौवा और एक कोयल दोनों अपने अपने घोंसले में रहते थे। एक रात उस जंगल में तेज आंधी चलने लगी। देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई। कुछ ही देर में जंगल का जो भी था सब बर्बाद हो गया। अगले दिन कौवे और कोयल को अपनी भूख मिटाने के लिए कुछ भी नहीं मिला। तभी कोयल ने कौवे से कहा, हम इतने प्यार से इस जंगल में रहते हैं, लेकिन अब हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है। तो क्यों ना हम जब अंडा दें तो तुम उसे खाकर अपनी भूख मिटाना। जब तुम अंडा दोगे तो उसे खाकर मैं अपनी भूख मिटा लूँगी। कौवे ने कोयल की बात पर सहमति जताई। संयोग से सबसे पहले कौवे ने अंडा दिया और कोयल ने उसे खाकर अपनी भूख मिटा ली। फिर कोयल ने अंडा दिया। कौवा उसे ही जैसे अंडा खाने लगा तो कोयल ने उसे रोक दिया। कोयल ने कहा, तुम्हारी चोंच गंदी है, पहले उसे साफ कर लो। तुम इसे धोकर आओ, फिर अंडा खाना। भागकर कौवा नदी के किनारे गया। उसने नदी से कहा, तुम मुझे पानी दो, मैं अपनी चोंच धोकर कोयल का अंडा खाऊंगा। नदी बोली, ठीक है, पानी के लिए तुम एक बर्तन लेकर आओ। जब कौवा जल्दी से कुम्हार के पास पहुंचा, उसने कुम्हार से कहा, तुम मुझे घड़ा दो, उसमें मैं पानी भरकर अपनी चोंच धोऊंगा और फिर कोयल का अंडा खाऊंगा। कुम्हार ने कहा, तुम मुझे मिट्टी लाकर दो, मैं तुम्हें बर्तन बनाकर देता हूँ। यह सुनते ही कौवा धरती माँ से बोला, माँ मुझे मिट्टी दे दो, उससे मैं बर्तन बनाऊंगा और उस बर्तन में पानी भरकर अपनी चोंच साफ करूंगा, फिर अपनी भूख मिटाने के लिए कोयल का अंडा खाऊंगा। धरती माँ बोली, मैं मिट्टी दे दूंगी, लेकिन तुम्हें खुरपी लानी होगी, उसी से खोदकर मिट्टी निकलेगी। दौड़ते हुए कौवा लोहार के पास पहुंचा। उसने देखा, लोहार से कहा, मुझे खुरपी दे दो, उसमें मैं मिट्टी निकाल कर कुम्हार को दूंगा और बर्तन लूँगा, फिर बर्तन में पानी भरूंगा और उस पानी से अपनी चोंच धोकर कोयल का अंडा खाऊंगा। लोहार ने गर्म गर्म खुरपी कौवे को दे दी। जैसे ही कौवे ने उसे पकड़ा, उसकी चोंच जल गई और कौवा तड़पते हुए मर गया। इस तरह चतुराई से कोयल ने अपने अंडे कौवे से बचा लिए।
ऐसे ही सुंदर और नई नई कहानियों को देखने के लिए बच्चों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाली हर नई वीडियोज की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you, bye bye.